हमारे साथ बात करने के लिए Pratibha Singh जी हैं। मैम, उत्तर प्रदेश के तर्ज पर अब हिमाचल में भी जो दुकानदार हैं वो अब उनको भी अपना नाम उजागर करना होगा, नाम लिखना होगा, उसको किस तरीके से देखते हैं?
ये इसके ऊपर हमारे मंत्री ने भी बयान दिया है और उन्होंने भी ये कहा है कि हिमाचल प्रदेश में जो आके अपना सामान बेचना चाहे या ईट खाने का कोई दुकान खोलना चाहे तो उसमें वो सही तरीके से हो, उनकी आइडेंटिफिकेशन हो, उनका नाम पता हो और वो सही माल लोगों को बेचे। ये होना चाहिए। लोग भी अब कहीं कहीं जाकर खा लेते हैं, they are not knowing आप खा क्या रहे हो, किसने प्रोडक्ट बनाया। कल को कुछ अगर हो जाता है, भगवान ना करे कोई ऐसी ऊंची नीची बात हो जाती है, तो कम से कम किसी के अगेंस्ट एक्शन लेने के लिए हमारे पास एक एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जिसमें हम उनको पूछ सकें कि आपने आपने किस आधार पर अपना आइडेंटिटी कार्ड बनाया, किस नाम पर आप बेच रहे हैं और क्या-क्या बेच रहे हैं, और उस स्टैंडर्ड का माल हो जिससे लोग उसका मतलब भरपूर फ़ायदा उठाएं।
मैम, हाल के दिनों में हमने हिमाचल प्रदेश में कुछ घटनाएं देखी हैं। ये देखिए कि कई ऐसे लोग हैं जो कि जिन्होंने आधार कार्ड गलत तरीके से बनाया, एक ही नाम और एक ही डेट ऑफ बर्थ के कई सारे आधार कार्ड बना करके वो हिमाचल प्रदेश में रह रहे हैं। उसको लेकर के क्या उसी के तर्ज पर ये एक्शन लिया गया जो, क्योंकि जो व्यापारी वर्ग था उन्होंने एक बड़ा सवाल उठाया था कि इस तरीके के लोग व्यापारी वेश में आकर के यहाँ पे कारोबार कर रहे हैं और हमें बरगला रहे हैं, गुमराह कर रहे हैं।
देखिए, ये तो अब कानून ने अपना अपना काम करना है। ये कानून जो होगा उसके लिए उसके दायरे में किया जाएगा। अब कोई गलत तरीके से करेगा तो ऑब्वियसली वो भी उसके उस दायरे में आएंगे और वो भी उसके लिए जवाबदेही होंगे।
क्या ये यूपी सरकार को देख के ही अपनाया गया नियम?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। Why should we follow UP सरकार? उनके अपने कायदे कानून है, अपना नियम है और हिमाचल प्रदेश की परिस्थिति और है और वो हालात को देखते, परिस्थिति को देखते हुए जो वो ठीक समझेंगे और विद इन लॉ होगा उसको वो परमिशन देंगे।
हिमाचल प्रदेश की जनता के लिए ये लॉ कितना कारगर होगा?
उसको जनता की फीलिंग्स को भी ध्यान में रखा जाएगा कि क्या लोग चाहते हैं, कैसा होना चाहिए, उन सभी से बातचीत करके जो सही पाया जाएगा उसके मुताबिक फिर आ, कानूनी उसमें सलाह मशवरा लेकर जो भी सही समझा जाएगा उसके ऊपर फिर फैसला लेंगे सरकार।
बिल्कुल, आप Pratibha Singh जी को सुन रहे थे, उन्होंने कहा कि जो हिमाचल प्रदेश की जनता है उनके आधार पर इस कानून को देखा जाएगा और किस तरीके से लागू करना है ये भी तय किया जाएगा। Republic Bharat के लिए लोमस झा।